हेलो स्टूडेंट्स, हम आज की इस वीडियो में ककूदता या Kurtosis के बारे में विस्तार से जानेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले हम लोग कुछ बेसिक बातों को जान लेते हैं। कभी-कभी सैंपल या प्रतिदर्श के चयन में विसंगतियां आ जाती है और दोषपूर्ण परीक्षण परिस्थितियों के कारण प्राप्तांकों का वितरण असामान्य हो जाता है। प्रतिदर्श चयन में विसंगतियां और दोषपूर्ण परीक्षण परिस्थितियों के कारण हमारा डेटा या आंकड़े एनपीसी पर एडजस्ट नहीं हो पाता। उन विसंगतियों को ही हम समानतया से विचलन या डिविएशन फ्रॉम नॉर्मलिटी कहते हैं। समानतया से विचलन या डिविएशन फ्रॉम नॉर्मलिटी दो प्रकार का होता है। फर्स्ट विषमता या अस्केवनेस, सेकंड ककूदता या Kurtosis. आज का मेरा टॉपिक यही ककूदत्ता या Kurtosis है। अब हम लोग आज के अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। सामान्य वक्र की तुलना में जब कोई वक्र चपटा या शिखरीय होता है तो उसे ककूदत्ता या Kurtosis कहते हैं। इसे के यू से डिनोट किया जाता है, अर्थात किसी भी वक्र की वक्रता को के यू द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। एनपीसी या समान प्रायिकता वक्र में के यू या ककूदत्ता का मान 0.263 होता है। अब हम लोग ककूदत्ता या Kurtosis के प्रकार को देख लेते हैं। ककूदत्ता या Kurtosis तीन प्रकार का होता है। First mesokurtosis, second leptokurtosis, third platykurtosis. अब हम लोग बारी-बारी से सभी को देख लेते हैं। जब आवृत्ति वितरण ठीक एनपीसी के समान हो तो उसे मेसोकर्टोसिस कहते हैं, अर्थात जब वक्र की ऊंचाई समान हो तो उसे मेसोकर्टोसिस कहा जाता है। मेसोकर्टोसिस में ककूदत्ता या के यू का मान 0.263 होता है। जब वक्र की ऊंचाई सामान्य से अधिक हो तो उसे लेप्टोकर्टोसिस कहते हैं। लेप्टोकर्टोसिस में ककूदत्ता या के यू का मान 0.263 से अधिक होता है। जब वक्र की ऊंचाई सामान्य से कम हो तो उसे प्लेंटोकर्टोसिस कहते हैं। प्लेंटोकर्टोसिस में ककूदत्ता या के यू का मान 0.263 से कम होता है। इसे हम लोग एक चित्र के माध्यम से समझ लेते हैं। इस चित्र में बी की ऊंचाई एनपीसी के समान है, इसलिए इसे मेसोकर्टोसिस कहते हैं। इस चित्र में ए वक्र की ऊंचाई बी से अधिक है, इसलिए इसे लेप्टोकर्टोसिस कहते हैं।
यहाँ चित्र में सी की ऊंचाई बी से कम है, इसलिए इसे प्लेंटोकर्टोसिस कहते हैं। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएं। हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।